नमस्कार, आप देख रहे हैं clean News MP और मैं हूं आपके साथ महक कपूर। और वक्त हो चला है मध्य प्रदेश की खास खबरों का। सभी खबरों से अपडेट रहने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। मध्य प्रदेश में एक्टिव केस 130 के पार, इन जिलों में सख्ती बढ़ाई, CM बोले आने वाले संकट की आहट। देश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन के बढ़ते केसों के बाद मध्य प्रदेश में भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। मध्य प्रदेश से सटे राज्यों गुजरात, महाराष्ट्र और राजस्थान की सीमा से लगे जिलों में निगरानी और जांच बढ़ाई गई है। मध्य प्रदेश सरकार ने इन राज्यों से होकर आने वाली ट्रेनों के यात्रियों को कोरोना जांच करवाना अनिवार्य कहा है। इसके अलावा बालघाट में विदेश से आने वाले लोगों को आरटीपीसीआर टेस्ट अनिवार्य कर दिया गया है और सात दिन क्वारंटाइन रहने को कहा गया है। EPFO खाताधारकों के लिए खुशखबरी, मिलेगा 7 लाख रुपए का बड़ा लाभ, जाने कैलकुलेशन। EPFO खाताधारकों के लिए खुशखबरी है। कर्मचारी भविष्य निधि संगठन के सभी सदस्य सेवानिवृत्ति निधि निकाय की कर्मचारी बीमा लिंक्ड बीमा योजना, इसके तहत 7 लाख रुपए के मुफ्त जीमा बीमा कवर के भी हकदार हैं। ईडीएलआई EPFO सदस्यों द्वारा भुगतान किए गए बिना किसी लागत या प्रीमियम के 7 लाख रुपए के सुनिश्चित जीवन बीमा लाभ का फायदा मिलता है। शिवराज सरकार लेगी 4000 करोड़ रुपए का कर्ज, अपने हिस्से का नर्मदा का पानी रोकने परियोजना शुरू करने के लिए लेगी कर्ज। मध्य प्रदेश सरकार पर अब तक दो करोड़ तिरपन लाख तीन सौ पैंतीस करोड़ का कर्ज हो चुका है। इसमें एक लाख चौवन हजार करोड़ का कर्ज खुले बाजार का है। शेष कर्ज में सरकार को पावर बॉन्ड सहित अन्य बॉन्ड का कंपनसेशन का सात हजार तीन सौ साठ करोड़, वित्तीय संस्थान की देनदारी दस हजार नौ सौ एक करोड़, केंद्र सरकार के ऋण एवं अग्रिम के इकतीस हजार चालीस करोड़ सहित अन्य दायित्व बीस हजार दो सौ बीस करोड़ रुपए शामिल हैं। अब शादीशुदा लोगों को मिलेगी दस हजार रुपए पेंशन, इस स्कीम के तहत करें अप्लाई। अगर आप भी अपने बुढ़ापे को संवारना चाहते हैं तो ये खबर आपके लिए अच्छी है। केंद्र की मोदी सरकार द्वारा महज 210 के निवेश से बुढ़ापा संवारने के लिए दस हजार रुपए पेंशन देने की योजना चलाई जा रही है। यह योजना सन 2015 से देश में संचालित है। आप भी शादीशुदा हैं तो आवेदन करके योजना का लाभ उठा सकते हैं। भारत सरकार की स्कीम के तहत पति व पत्नी दोनों भी इस योजना के लिए पात्र हैं। मध्य प्रदेश पंचायत चुनाव हटाए जाएंगे ये अधिकारी, फाइनल वोटर लिस्ट आज 14 को आरक्षण। मध्य प्रदेश में पंचायत चुनाव की तारीखों का ऐलान होते ही हलचल तेज हो गई है। आज यानी 6 दिसंबर 2021 को फाइनल वोटर लिस्ट जारी की जाएगी और 14 दिसंबर को जिला पंचायत अध्यक्ष पद के लिए आरक्षण होगा। वहीं आचार संहिता लगते ही अब निर्वाचन क्षेत्रों में 3 साल से पदस्थ अधिकारी हटाए जाएंगे। इसके लिए राज्य निर्वाचन आयोग ने गृह और राजस्व विभाग को कार्यवाही कर प्रतिवेदन देने के लिए निर्देश करे हैं। इन ट्रेनों को मिलेगी ये सुविधा, आज ये ट्रेन निरस्त, भोपाल जोधपुर एक्सप्रेस का रूट बदला। मध्य प्रदेश के रेल यात्रियों के लिए काम की खबर है। भोपाल से होकर जाने वाली हजरत निजामुद्दीन विशाखापट्टनम समता एक्सप्रेस निरस्त कर दी गई है। रैक के अभाव से गाड़ी संख्या एक दो आठ शून्य आठ हजरत निजामुद्दीन विशाखापट्टनम समता एक्सप्रेस आज यानी 6 दिसंबर 2021 को अपने प्रारंभिक स्टेशन से निरस्त रहेगी।
मध्य प्रदेश में ओमिक्रोन का अलर्ट। मध्य प्रदेश में कोरोना के नए वेरिएंट ओमिक्रोन का खतरा और भी ज्यादा बढ़ गया है। प्रदेश के बॉर्डर से लगे तीन राज्यों गुजरात, महाराष्ट्र, राजस्थान में ओमिक्रोन पहुंच गया है। इसे लेकर राज्य सरकार भी अलर्ट हो गया है। सरकार ने पड़ोसी राज्यों की सीमा से लगे जिलों में जांच की और निगरानी बढ़ाने के निर्देश दिए हैं। साथ ही इन राज्यों से होकर आने वाली ट्रेनों के यात्रियों की कोरोना जांच अनिवार्य रूप से कराने के लिए कहा गया है। शिक्षा विभाग का गोद अभियान, सरकारी स्कूलों के शिक्षक आए आगे। पहली क्लास के 2726 बच्चों को लिया गोद, बच्चों को ठीक ढंग से पढ़ाने के लिए गारंटी। बच्चों की शैक्षणिक गुणवत्ता की सुधार के लिए सरकारी स्कूलों के शिक्षक बच्चों को गोद ले रहे हैं। जिले के डेढ़ हजार से ज्यादा स्कूलों के शिक्षकों ने पहली क्लास के 2726 बच्चों को गोद लिया है। अब इन बच्चों की पढ़ाई पर पूरा फोकस रहेगा ताकि बच्चों का शैक्षणिक विकास हो सके। यह पहला मौका है जब सरकारी स्कूलों के शिक्षकों ने बच्चों को गोद लिया है। ग्वालियर में सुबह हुई बूंदाबांदी, धुंध बिछाई, दृश्यता घटी। बंगाल की खाड़ी के तूफान से ठंड पर ब्रेक। बंगाल की खाड़ी में आया चक्रवाती तूफान व पश्चिमी विक्षोभ से शहर का मौसम फिर से बदल गया है। सोमवार को सुबह हल्की बूंदाबांदी हुई, जिससे हल्का कोहरा भी छा गया। इससे दृश्यता 1000 मीटर पर रही। बादलों से न्यूनतम तापमान 14.5 डिग्री सेल्सियस पर पहुंच गई, जिससे रात में ठंड गायब हो गई। रात में पंखे चलाने की स्थिति बनने लगी। CM के निर्देशों का उल्लंघन, छात्रों की जान से खिलवाड़, अधिकारी बेखबर। बीते दिनों मुख्यमंत्री Shivraj Singh चौहान ने साफ निर्देश दिए थे कि जब तक स्थिति सामान्य नहीं हो जाती, मध्य प्रदेश के सभी शासकीय और निजी स्कूलों में 100 फीसदी के बजाय 50 फीसदी छात्रों को ही स्कूल बुलाया जाए और इसमें अभिभावकों की सहमति होनी चाहिए। लेकिन इसके बावजूद राजधानी भोपाल के कई स्कूलों में नियमों का उल्लंघन होने लगा है। यह उल्लंघन खुलेआम हो रहा है और बच्चों को ऑफलाइन बुलाया जा रहा है। तो ये थी दिन भर की 10 बड़ी और अहम खबरें। डेली ऐसी अपडेट रहने के लिए Clean News MP को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और साथ ही आप ये न्यूज कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट करके जरूर बताएं और वीडियो को लाइक भी करें। धन्यवाद।